2019 में भारतिय जन्ता पार्टिय और शिवसेना साथ में चुनाव लड़ी माननिय प्रधान मंत्री जी के नित्रुत्व में हमें पूर्ण बहुमत मिला BJP को 106 सीटे, शिवसेना को 56, 56 सीटे और कई अन्य लोग हमारे साथ आए 170 तक हमारी मेजोरिटी जा रही थी माननिय प्रधान मंत्री जी ने चुनाव के दर्मियान भारतिय जन्ता पार्टी के मुख्य मंत्री का नाम भी ऐलान किया था, सबको मंजूर भी था, किन्तु चुनाव के बाद शिवसेना के नेताओं ने ये निर्णे किया कि हिंदुर दे समराट शिवसेना प्रमूख बादा साथ ठाकरे जी ने जिन विचारों का जीवन भर विरोध किया जीवन भर जिन से लड़ाई की और जिनके बारे में वो कहते थे कि अगर इनके साथ जाना पड़ा तो मेरी दुकान बन कर दूँगा ऐसे लोगों के साथ एलाइंस किया 2019 में भारतिय जनता पार्टिय और शिवसेना साथ में चुनाव लड़ी माननिय प्रधान मंत्री जी के नित्रूत्व में हमें पूर्ण बहुमत मिला बीजेपी को 106 सीटे शिवसेना को 56 56 सीटे और कई अन्य लोग हमारे साथ आए 170 तक हमारी मेजोरिटी जा रही थी माननिय प्रधान मंत्री जी ने चुनाव के दर्मियान भारतिय जनता पार्टी के मुख्य मंत्री का नाम भी ऐलान किया था सबको मंजूर भी था किन्तु चुनाव के बाद शिवसेना के नेताओं ने ये निर्णय किया कि हिंदुर्दे समराठ शिवसेना प्रमूख बारा साहिब ठाकरेजी ने जिन विचारों का जीवन भर विरोध किया जीवन भर जिन से लड़ाई की और जिनके बारे में वो कहते थे कि अगर इनके साथ जाना पड़ा तो मेरी दुकान बन कर दूंगा ऐसे लोगों के साथ एलायंस किया